दोस्तों, स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल Finyoedge पे। ESAF small finance bank, ESAF small finance bank के share में अभी एक गिरावट बन रहा है। कुछ दिन पहले हम लोगों ने इसको लेकर एक वीडियो बनाया था, share का प्राइस लगभग 65-66 रुपीस के आसपास चल रहा था। अभी ये share 70 रुपीस के ऊपर पहुंच गया है। तो अभी ये स्टॉक में क्या करना चाहिए, टेक्निकल इंफॉर्मेशन क्या है ESAF SMALL FINANCE BANK के share को लेकर डिटेल में समझेंगे दोस्तों। ESAF SMALL FINANCE BANK को लेकर जो भी अपडेट्स है इस वीडियो के माध्यम से आपके साथ वो share करने की कोशिश करेंगे। रिक्वेस्ट करते वीडियो पे पूरा बने रहिए, कभी भी स्किप मत कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए Share Market से जुड़े कंटेंट पाने के लिए, ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं स्टॉक की बातें। दोस्तों, एक दिन में ESAF SMALL FINANCE BANK के share में 2.5% का गिरावट बना है, बनता हुआ देखने को मिल रहा है। भाई एक हफ्ते के अंदर 2.7% का इसने तेजी दिया है और एक महीने में 3.1% का तेजी दिया। बहुत जबरदस्त ये बोल सकते हैं कि बैंक है जहां पे साउथ इंडिया में ESAF SMALL FINANCE BANK का जबरदस्त बिजनेस है। ऑल ओवर इंडिया में इसके बहुत सारे ब्रांचेस है। अगर देखते तो ऑल ओवर इंडिया में भी इसके बिजनेस बहुत जबरदस्त है। साउथ इंडिया में इसका ज्यादा बिजनेस है। अभी यहाँ पे देखेंगे तो एक महीने में ESAF SMALL FINANCE BANK के share में जो हाई प्राइस बना है वो है, जो हाई प्राइस बनाया था 75.40 पैसे का एंड जो लो प्राइस बनाया था 66.05 पैसे का। वही दोस्तों एक हफ्ते के अंदर जो इसका हाई प्राइस है 73.70 पैसे का और जो लो प्राइस है 68.40 पैसे का। अभी ESAF SMALL FINANCE BANK का आप देख सकते हैं जो मार्केट कैप है, मार्केट कैप है 3631.80 का। तो अभी बैंकिंग सेक्टर में इस स्मॉल फाइनेंस बैंक का जो कि एक बोल सकते हैं कि इसका जो माइक्रो फाइनेंस का बिजनेस है, एग्री बिजनेस है, उसमें ज्यादा लोन वगैरह ये देता है। इसका जो अभी Q2 2024 का रिजल्ट आया था उसमें टोटल रेवेन्यू देख सकते हैं जो कि 35.7% बढ़ गया था। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस 32.4% बढ़ गया था, ऑपरेटिंग प्रॉफिट 37.4% बढ़ गया था, EBITDA 63.1% हो गया था। एंड वही दोस्तों बात करते हैं कंपनी का जो मतलब ESAF SMALL FINANCE BANK का जो रेवेन्यू था, रेवेन्यू 143.3% हो गया था। तो यहाँ पे बोल सकते हैं कि कंपनी का अच्छा खासा प्रॉफिट बैंक बैंक का जो है स्मॉल फाइनेंस बैंक का देखने को मिला था। टेक्निकली बात करते हैं share अभी एक बेयरिश लेवल पे चल रहा है। आरएसआई इंडिकेटर कह रहा है कि जो share है ना कि ओवरबॉट लेवल पे है ना कि ओवरसोल्ड लेवल पे है। मैकडी इंडिकेटर कह रहा है कि जो share है एक बुलिश लेवल बना रहा है। देखिए डिमांड बहुत जबरदस्त अभी स्मॉल फाइनेंस बैंक के share में है, इसके चलते share जो है तेजी बनाया और अभी यहाँ पे बोल सकते हैं कि share जो है थोड़ा गिरावट बना सकता है। बीएसई और एनएसई मिला के एक दिन का एवरेज देखते हैं तो वह है 5.6 मिलियन का। डिलीवरी परसेंटेज 44.4% का है, डिलीवरी वॉल्यूम 2.5 मिलियन का। एक हफ्ते का बीएसई एनएसई मिला के एवरेज देखने को मिल रहा है 3.6 मिलियन का, डिलीवरी परसेंटेज 43.3% का, डिलीवरी वॉल्यूम 1.6 मिलियन का। एक महीने का बीएसई एनएसई मिला के 3.9 मिलियन का एवरेज है, डिलीवरी परसेंटेज 47.1% का है और डिलीवरी वॉल्यूम जो इसका डिलीवर मतलब 1.9 मिलियन इसका डिलीवरी वॉल्यूम है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जहाँ पे ESAF SMALL FINANCE BANK का जो डिलीवरी परसेंटेज है वो बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है और डिलीवरी वॉल्यूम भी यहाँ पे बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। अभी यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं ESAF SMALL FINANCE BANK का जो share होल्डिंग है उसमें प्रमोटर्स के पास 63.39% का स्टेक है। तो यहाँ पे बोल सकते हैं कि प्रमोटर्स जो है बहुत ही स्ट्रांग है। एंड uh, जो एफ आई एस है, एफ आई एस के पास 2.17% का स्टेक है। एंड बात करते हैं दोस्तों जो अदर इंस्टीट्यूशन है, अदर इंस्टीट्यूशन के पास 13.12% का स्टेक है। तो यहाँ पे मतलब बोल सकते हैं कि एफ आई एस के पास भी एक अच्छा खासा स्टेक है ESAF SMALL FINANCE BANK के share का। एंड पब्लिक के पास 21.31% का स्टेक है। दोस्तों थोड़ा डिटेल में अभी समझते हैं ESAF SMALL FINANCE BANK के share को लेके। तो दोस्तों यहाँ पे बोल सकते हैं कि ESAF SMALL FINANCE BANK का थोड़ा यहाँ पे हम लोग ओवरव्यू देखते हैं। तो आप देख सकते हैं जहाँ पे ESAF SMALL FINANCE BANK reported strong deposit and advances growth in Q3 financial year 2024। तो अभी यहाँ पे मतलब ESAF SMALL FINANCE BANK का जो रिजल्ट आया था उसमें ESAF SMALL FINANCE BANK जो है यहाँ पे 40.62% ईयर ऑन ईयर ग्रोथ मतलब यहाँ पे जो है पोस्ट किया है, जहाँ पे टोटल डिपॉजिट जो है 18,860 करोड़ का पोस्ट किया है, जहां पे 36.77% ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखने को मिल रहा है। ग्रॉस एडवांसेस की बात करते हैं Q3 में, जहां पे एक जबरदस्त इसने रिजल्ट पोस्ट किया है। However, asset quality weakened with gross NPA rising to 4.16%। तो ESAF SMALL FINANCE BANK का जो अभी Q3 2024 का रिजल्ट आया था उसमें ESAF SMALL FINANCE BANK का जो है बोल सकते हैं कि जो टोटल डिपॉजिट है वो जबरदस्त बढ़ गया था, जो कि 40.62% बढ़ गया था ईयर ऑन ईयर, जो कि हुआ है 18,860 करोड़ का। एंड uh, यहाँ पे बोल सकते हैं कि जो इसका ग्रॉस एडवांसेस है उसमें भी 36.77% जो ग्रोथ जो है हुआ है ESAF SMALL FINANCE BANK का ईयर ऑन ईयर में। एनपीए की बात करते हैं, एसेट क्वालिटी, जहां पे उसमें थोड़ा गिरावट बना है, जो कि 4.16% वीकनेस देखने को मिला है एसेट क्वालिटी में। तो अभी दोस्तों बात करते हैं स्मॉल फाइनेंस बैंक का, जहां पे देखिए इसका जो रिजल्ट आया है, रिजल्ट बोल सकते हैं कि इसका share यहाँ से तेजी बनाए और स्टॉक जैसा अभी मतलब ओवरबॉट में है और share में हो सकता है, देखिए अभी यहाँ पे share बहुत ज्यादा खरीदारी हुआ है तो यहाँ से थोड़ा गिरावट बन सकता है share में, फिर से जो है share थोड़ा गिरावट बनाया और यहाँ से फिर से स्टॉक में तेजी बनेगा। तो यहाँ पे हमें लगता है कि अगर किसी ने नहीं खरीदा है अभी तक इस स्टॉक को, थोड़ा समय रुकना चाहिए, समझना चाहिए क्या हो रहा है, जैसे गिरावट बने उसमें खरीदारी करना चाहिए। एफ आई एस के पास जो है दोस्तों देख सकते हैं, जहां पे एफ आई एस जो है यहाँ पे स्टेक बढ़ाया है, जो कि 2.17% का कर दिया है स्टेक। एंड, uh, बढ़ाया मतलब इसके पहले था ही नहीं एफ आई एस के, एफ आई एस ने जो स्टेक लिया नहीं था, अभी जो है यहाँ पे 2.17% का स्टेक ले लिया है एफ आई एस ने। फिलहाल यहाँ पे ये स्टेक है 2.17% का स्टेक है एफ आई एस के पास। बात करते हैं दोस्तों रिटेल होल्डिंग के पास जो है two twenty one point thirty one percent का स्टेक है। तो यहाँ पे बोल सकते हैं कि अच्छा खासा एक स्टेक जो है फिलहाल एफ आई एस के पास है। In the past, in the मतलब देखेंगे तो लास्ट थ्री मंथ्स जो है इस स्मॉल फाइनेंस स्टॉक जो है लगभग 2.2% के आसपास जो है रिटर्न दिया है। प्रोमोटर होल्डिंग की बात करते हैं जहां पे 74.43% का स्टेक था प्रोमोटर्स के पास, अभी जो है प्रोमोटर्स ने स्टेक घटाया है 63.39% का स्टेक कर दिया है। दोस्तों टेक्निकली बात करते हैं ESAF SMALL FINANCE BANK का share, जहां पे टेक्निकली आप देख सकते हैं एक बुलिश लेवल पे फिलहाल अभी share चल रहा है। तो ऐसा नहीं है कि तुरंत आपको इस, आ, मतलब इसी प्राइस में या फिर ज्यादा प्राइस में इस share को खरीद लेना चाहिए, क्योंकि एक बुलिश लेवल पे चल रहा है। तो दोस्तों ESAF SMALL FINANCE BANK में आप देख सकते हैं, इसको थोड़ा हम लोग यहाँ पे डिटेल में समझ रहे हैं, जहां पे, आ, share जो है टेक्निकली देखिए, टेक्निकली बहुत जबरदस्त देखने को मिल रहा है ESAF SMALL FINANCE BANK, जहां पे स्टॉक का डिमांड बढ़ रहा है, ESAF SMALL FINANCE BANK का share का डिमांड बढ़ रहा है, एक क्रेज इन्वेस्टर्स की ओर से देखने को मिल रहा है स्टॉक को लेके। फिलहाल यहाँ पे देखेंगे तो share जो है अभी एक स्ट्रॉन्ग बाई पे देखने को मिल रहा है, अभी भी ये share स्ट्रॉन्ग बाई लेवल पे बनता हुआ देखने को मिल रहा है। इसका थोड़ा डेटा देखते हैं हम लोग यहाँ पे, अ, share का, ESAF SMALL FINANCE BANK के share का, जहां पे देख सकते हैं share जो एक दिन पहले मतलब यहाँ पे जो ओपन हुआ था 71.15 पैसे में और हाई प्राइस दिया था 73.40 पैसे का, और लो प्राइस जो इसने बनाया था 69.65 पैसे का। वॉल्यूम देखिए 5.01 मिलियन का है। वही इसके पहले का 70.15 पैसे में ये share ओपन हुआ था और हाई प्राइस दिया था 73.70 पैसे का, लो प्राइस था 69.70 पैसे का और वॉल्यूम देखिए 6.92 मिलियन का है। एक हफ्ते का भी बात करते हैं दोस्तों ESAF SMALL FINANCE BANK के share का, जहां पे इसका एक हफ्ते में स्टॉक जो है जो इसका लो प्राइस बनाया था वो था 69, माफ कीजिए 68.40 पैसे का, ये उसका लो प्राइस था एक हफ्ते का, और जो हाई प्राइस इसने बनाया है वो है 73.40 पैसे का। Share अभी यहाँ से गिरावट बना रहा है, तो हमें लगता है कि थोड़ा ये share अगर यहाँ से गिरावट बनाता है तो वही प्राइस में मतलब थोड़ा गिरावट में खरीदना चाहिए। 66, 67 के आसपास अगर ये share पहुंचता है, फिर 68 के आसपास भी पहुंचता है तो वहां पे खरीदना चाहिए, वहां से दो ढाई रुपए के आसपास रिटर्न का टारगेट प्राइस रखना चाहिए। आपको क्या लगता है जरूर आप हमें कमेंट करके बताइए। Disclaimer देना चाहेंगे दोस्तों, हम लोग ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहे हैं कि कोई भी share आपको खरीदना चाहिए या बेचना चाहिए। रिक्वेस्ट करते हैं जब भी आप कोई share खरीदते हैं या बेचते हैं खुद से एक बार जरूर रिसर्च कर लीजिए, हम लोग से भी रजिस्टर्ड नहीं है। उम्मीद है जो भी इंफॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड share जरूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए।